हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel GS SAAR study में। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे वायुमंडल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में कि वायुमंडल में जो भी घटनाएं घटित होती हैं या उनके जो भी तथ्य हैं उससे संबंधित प्रश्नों पर हम लोग चर्चा करेंगे। चलिए चलते हैं अपने वीडियो की तरफ। पहला प्रश्न है, अधिक तापमान होने पर वाष्पीकरण की क्रिया पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो अधिक तापमान होने पर वाष्पीकरण की क्रिया पर जो प्रभाव पड़ता है तो वो अधिक हो जाती है। मतलब जब ताप ज़्यादा होता है तो वाष्पीकरण की दर जो है वो अधिक हो जाती है, बढ़ जाता है वाष्पीकरण। अगला प्रश्न देखते हैं, वायुमंडल का लगभग निन्यानवे प्रतिशत भाग किन गैसों से बना है? तो वायुमंडल का लगभग निन्यानवे प्रतिशत भाग दो गैसों से बना है, जो है नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। दोस्तों, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन, तो नाइट्रोजन का परसेंटेज कितना रहता है इसमें? 78.8% लगभग, और ऑक्सीजन कितनी रहती है? 20.95%। दोस्तों ये आपको याद रखना है, नाइट्रोजन कितनी रहती है? 78.8% लगभग, और ऑक्सीजन का प्रतिशत कितना होता है इसमें? 20.95%। ठीक है, चलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, उपरोक्त दोनों। अगला प्रश्न देखते हैं, वायुमंडल के सबसे निचले भाग को क्या कहते हैं? तो वायुमंडल के सबसे निचले भाग को हम लोग क्षोभ मंडल कहते हैं। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, क्षोभ मंडल। दोस्तों इसकी ऊंचाई जो है वो धरातल से औसतन 12 किलोमीटर होती है। या औसतन का मतलब क्या है दोस्तों कि कहीं पे इसकी ऊंचाई जो है वो कम है और कहीं पर ज़्यादा है। तो हम लोग एक औसत ऊंचाई, एक औसत ऊंचाई मानते हैं तो वो 12 किलोमीटर होती है। ध्रुवों पर इसकी ऊंचाई 8 किलोमीटर है और विषुवत रेखा पर इसकी ऊंचाई 18 किलोमीटर है। ये आपको याद रखना है। ध्रुवों पर कितनी है? 8 किलोमीटर। और विषुवत रेखा की जब बात करते हैं तो वहाँ पर क्षोभ मंडल की ऊंचाई 18 किलोमीटर तक है। इसीलिए हम लोग इसकी जो औसत ऊंचाई देखते हैं वो 12 किलोमीटर आती है। तो वायुमंडल का सबसे निचला भाग क्या है? क्षोभ मंडल है। इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर तीन। अगला प्रश्न देखते हैं, क्षोभ मंडल पर में धरातल से ऊपर जाने पर कितने किलोमीटर पर 6.5 डिग्री सेंटीग्रेड की दर से तापमान कम हो जाता है? तो दोस्तों क्षोभ मंडल में धरातल से ऊपर जब जाते हैं हम लोग, यानी पृथ्वी का जो तल है जिस पे हम लोग खड़े हैं या चलते हैं, उससे कितने ऊपर जाने पर धरातल तल से ऊपर जाने पर कितने किलोमीटर पर छः दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस की दर से तापमान में कमी आती है? दोस्तों, इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू, प्रति एक किलोमीटर पर। यानी हर एक किलोमीटर पर हम लोग ऊपर बढ़ते हैं जब धरती तल से, तो साढ़े छः डिग्री सेल्सियस की दर से तापमान में कमी आती है। ये जो परिवर्तन आता है तापमान में, इसी वजह से क्षोभ मंडल को परिवर्तन मंडल भी कहा जाता है। ठीक है, अगला पॉइंट देखते हैं। वायुमंडल को कितनी परतों में बांटा गया है? तो जो हमारा वायुमंडल है पृथ्वी का, उसको पांच परतों में बांटा गया है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू। अगला प्रश्न देखते हैं, मौसम संबंधी घटनाएं किस परत में होती हैं? तो दोस्तों, मौसम संबंधी घटनाएं से तात्पर्य है कि जो बादल है, कोहरा पड़ता है, आंधी आती है, तूफान आता है या बिजली चमकती है, ये सारी घटनाएं जो हैं वो मौसम संबंधी घटनाएं कहलाती हैं। और ये किस परत पे होती है? तो ये सारी क्षोभ मंडल में होती है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। अगला प्रश्न देखते हैं, क्षोभ मंडल के ऊपर की परत का क्या नाम है? दोस्तों, हम लोगों ने पढ़ा कि जो वायुमंडल है वो पांच परतों में बटा हुआ है। तो सबसे नीचे की परत का नाम है क्षोभ मंडल। ठीक है, इसको क्या कहते हैं इंग्लिश में? Troposphere. तो इससे जो ऊपर की परत आती है उसका नाम क्या है, ये पूछ रहा है यहाँ पर। तो क्षोभ मंडल की उप, से ऊपर जो परत है उसका नाम है समताप मंडल। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, समताप मंडल। इसको इंग्लिश में क्या कहते हैं? Stratosphere. तो ये क्षोभ मंडल की सीमा से ऊपर जब हम लोग चलते हैं तो लगभग 50 किलोमीटर तक इसकी रेडियस है, यानी ये 50 किलोमीटर ऊपर तक रहेगा समताप मंडल। ठीक है, अगला प्रश्न देखते हैं, क्षोभ मंडल व समताप मंडल के बीच डेढ़ किलोमीटर मो, मोटी परत क्या कहलाती है? तो दोस्तों, जैसे सबसे नीची परत है क्षोभ मंडल, ठीक है, उसके ऊपर है समताप मंडल, तो इसके बीच में जो मोटी परत है डेढ़ किलोमीटर के लगभग, उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं क्षोभ सीमा। क्षोभ सीमा। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक। दोस्तों, ये जो दोनों परत हैं, क्षोभ मंडल और समताप मंडल, ठीक है, इसके बीच में जो है इन दोनों मंडलों का विभाजन जहां पर होता है उसी को क्षोभ सीमा कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, वायुमंडल की किस परत में तापमान समान रहता है? तो वायुमंडल की किस परत में तापमान समान रहता है दोस्तों? इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, समताप मंडल। इसीलिए इसका नाम समताप मंडल है, क्योंकि इस परत में जो तापमान है वो एक समान रहता है। अगला प्रश्न देखते हैं, वायुयान चालकों के लिए आदर्श परत कौन सी है? तो वायुयान चालकों के लिए आदर्श परत है समताप मंडल, क्योंकि यहाँ पर टेम्परेचर एक समान रहता है, उसमें तापमान में कोई उतार चढ़ाव नहीं होता है, तो उनको अपना वायुयान चलाने में कोई दिक्कत नहीं आती है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, समताप मंडल। अगला प्रश्न देखते हैं, समताप मंडल से ऊपरी परत क्या कहलाती है? दोस्तों पहली परत हो गई क्षोभ मंडल, दूसरी परत हो गई समताप मंडल। अब इससे जो ऊपरी परत आती है, यानी पृथ्वी तल से जब ऊपर बढ़ते हैं वायुमंडल में, तो जो तीसरी परत है उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं मध्य मंडल, यानी Mesosphere. ठीक है, मध्य मंडल को अंग्रेजी में क्या कहते हैं? Mesosphere. इसकी जो रेडियस होती है वो 50 किलोमीटर तक तो आपका समताप मंडल रहा, तो 50 किलोमीटर से लेके 80 किलोमीटर तक ये जो है आपका रहता है मध्य मंडल। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू, मध्य मंडल। अगला प्रश्न देखते हैं, क्षोभ मंडल के अन्य नाम हैं। तो दोस्तों क्षोभ मंडल को कि, किन नामों से जाना जाता है? ठीक है, तो संवहनी मंडल, विक्षोभ मंडल और परिवर्तन मंडल, ये तीनों नामों से क्षोभ मंडल को जाना जाता है। संवहनी मंडल इसलिए कहते हैं क्षोभ मंडल को क्योंकि क्षोभ मंडल में ही संवहनी तरंगों की उपस्थिति होती है। विक्षोभ मंडल क्यों कहा जाता है? विक्षुब्ध संवहन के कारण ही क्षोभ मंडल को विक्षोभ मंडल कहते हैं। और परिवर्तन मंडल के बारे में हमने आपसे बात की थी कि जो उसका टेम्परेचर जो है हर एक किलोमीटर पर चेंज होता है साढ़े छः डिग्री सेल्सियस, इसीलिए इसको परिवर्तन मंडल भी कहते हैं। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न देखते हैं, मध्य मंडल से ऊपरी परत को किस नाम से जानते हैं? तो जो चौथी परत अब आएगी उसको दोस्तों जानते हैं आयन मंडल के नाम से। इसका इंग्लिश में नाम है Ionosphere. ठीक है, क्या नाम है? Ionosphere यानी आयन मंडल। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक। दोस्तों इसकी जो रेडियस है वो 80 किलोमीटर की रेड जो सीमा है उस वहाँ पर क्या है? मध्य मंडल है। ठीक है, 80 किलोमीटर से लेकर आगे आने वाले 640 किलोमीटर तक आपका आयन मंडल उपस्थित है। कहाँ से कहाँ तक? 80 किलोमीटर से लेकर 640 किलोमीटर तक, ये आपको याद रखना है। ठीक है, तो आयन मंडल उपस्थित है। मध्य मंडल से ऊपरी परत आयन मंडल है। अगला प्रश्न देखते हैं, छोटी रेडियो तरंगें वायुमंडल की किस परत द्वारा परावर्तित की जाती हैं? तो जो रेडियो तरंगें हैं, हम लोग एफएम सुनते हैं या रेडियो में समाचार सुनते हैं, तो ये तरंगों के माध्यम से ही हम लोगों के ट्रांजिस्टर तक उपलब्ध होते हैं। ठीक है, तो ये जो रेडियो तरंगें होती हैं, जो इसमें भी कई सीमाएं, कई श्रेणियां हैं, छोटी है, बड़ी है। तो जो छोटी रेडियो तरंगें हैं वो वायुमंडल की किस परत द्वारा परावर्तित की जाती हैं? आयन मंडल के द्वारा। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू। अगला प्रश्न देखते हैं, संचार उपग्रह किस परत में अवस्थित होते हैं? तो संचार उपग्रह किस परत में उपस्थित होते हैं? आयन मंडल में। आयन मंडल दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट परत है वायुमंडल में, क्योंकि जितने भी संचार उपग्रह हैं वो सारे आयन मंडल में ही उपस्थित होते हैं। जैसे हम लोग फ़ोन करते हैं मोबाइल में तो जो इसका ट्रांजेक्शन होता है वो आयन मंडल में उपस्थित संचार उपग्रहों के द्वारा ही होता है। अगला प्रश्न देखते हैं, आयन मंडल की सबसे नीचे की तह क्या कहलाती है? दोस्तों इसके बारे में कुछ फैक्ट देख लेते हैं। आयन मंडल जो है वो कई परतों में बटा हुआ है। सबसे नीचे की परत क्या कहलाती है? डी परत। ठीक है, क्या कहलाती है? डी परत। उसके ऊपर जब हम लोग चलते हैं तो 80 किलोमीटर से लेकर 140 किलोमीटर का जो दायरा है, ठीक है, उसके ऊपर जो है वो ई वन और ई टू परतें होती हैं। क्या होती हैं? ई वन और ई टू परतें। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है, ई वन और ई टू परतें। फिर उसके ऊपर हम लोग जब बढ़ते हैं तो ये कितना हो गया आपका? ये हो गया 80 किलोमीटर से लेके 140 किलोमीटर तक। ठीक है, इसके ऊपर बढ़ेंगे 140 किलोमीटर तो आपकी आती है एफ वन परत। कौन सी आती है? एफ वन परत 140 किलोमीटर पे। फिर उसके ऊपर बढ़ते हैं 248 किलोमीटर, ठीक है, तो आती है एफ टू परत आपकी। तो ये आपको याद रखना है कौन कौन सी परतें होती हैं। सबसे नीचे होती है आपकी डी परत, उसके ऊपर जब 80 से 140 किलोमीटर बढ़ते हैं हम लोग तो ई वन और ई टू परतें आती हैं। उसके ऊपर 140 बढ़ते हैं तो एफ वन परत होती है। ठीक है, और फिर जब 248 किलोमीटर हम लोग ऊपर बढ़ते हैं तो एफ टू परत होती है। ये परतों के बारे में आपको पता होना चाहिए था, इसलिए मैंने यहाँ पे डिस्कस किया इसको। तो अपना प्रश्न क्या कह रहा है? आयन मंडल की सबसे नीचे की तह क्या कहलाती है? तो आयन मंडल की सबसे नीचे की तह कहलाती है डी परत। अभी हम लोगों ने डिस्कस किया इसको। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर चार। ठीक है, आयन मंडल कई तहों में बटा हुआ है जो हम लोगों ने डिस्कस किया है। अगला प्रश्न देखते हैं, रेडियो की मीडियम तरंगें आयन मंडल की किन तहों से परावर्तित होती हैं? तो दोस्तों रेडियो की मीडियम तरंगें आयन मंडल की ई वन व ई टू तहों से परावर्तित होती हैं। इसका सही आंसर है option number two, E one व ई टू तह। दोस्तों अभी हम लोगों ने बात की थी सबसे नीची परत कौन सी है? डी परत। और उससे जब हम लोग 80 से एक सौ चालीस किलोमीटर बढ़ते हैं ऊपर वायुमंडल में तो ई वन व ई टू परतें मिलती हैं आयन मंडल में उपस्थित जो होती हैं। ठीक है, उसी से रेडियो की मीडियम तरंगें परावर्तित होती हैं। इसका सही आंसर है option number two, E one व ई टू तह। अगला प्रश्न देखते हैं, रेडियो की लघु तरंगों को आयन मंडल की कौन सी तह परावर्तित करती है? तो रेडियो की लघु तरंगों को आयन मंडल की F1 व F2 तह परावर्तित करती हैं। F1 व F2 तह कहाँ होती हैं? E1 व E2 तहों से जो E1 व E2 तह हैं उनसे 140 और 248 किलोमीटर और ऊपर होती हैं। तो वो क्या करती हैं? F1 व F2 तह लघु तरंगों को परावर्तित करती हैं रेडियो की। अच्छा, एक चीज़ और है कि F1 व F2 तह जो होती हैं इनको एफलीटन तहें भी कहा जाता है, यानी ये जो दोनों नाम है ये एक दूसरे के पूरक नाम है। F1 व F2 तहों को ही एफलीटन तहें कहा जाता है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, उपरोक्त दोनों। अगला प्रश्न देखते हैं, आयन मंडल के ऊपर की परत को क्या कहते हैं? तो दोस्तों आयन मंडल से जो ऊपर परत पाई जाती है उसको कहते हैं बहिर्मंडल। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर टू, बहिर्मंडल। इसका, इसको इंग्लिश में बोलते हैं Exosphere. ठीक है, क्या बोलते हैं? Exosphere. तो बहिर्मंडल का जो रेडियस है वो 640 किलोमीटर से ऊपर आता है, यानी 640 किलोमीटर से जो है आपका वो है आयन मंडल, और जब उससे ऊपर हम लोग बढ़ते हैं तो आपका मिलता है बहिर्मंडल। ठीक है, इसकी जो रेडियस है वो मानी जाती है 640 से स्टार्ट होती है और 10,000 किलोमीटर तक जाती है। ठीक है, और इससे ऊपर भी हो सकती है। इसी परत को यानी बहिर्मंडल को ही चुंबकीय मंडल भी कहा जाता है, ये भी आपको याद रखना है। अगला प्रश्न देखते हैं, बहिर्मंडल में किन गैसों की प्रधानता होती है? तो दोस्तों बहिर्मंडल में हाइड्रोजन और हीलियम इन दोनों गैसों की प्रधानता होती है, क्योंकि ये बहुत ही बड़ा एरिया है 640 से लेकर 10,000 किलोमीटर तक का, इसलिए ये इन इनके जो अणु होते हैं वो विसरित हो, हो जाते हैं, बहुत दूर दूर फैल जाते हैं और इन्हीं की प्रधानता होती है हाइड्रोजन और हीलियम की। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, उपरोक्त दोनों, यानी बहिर्मंडल में हाइड्रोजन व हीलियम दोनों गैसों की प्रधानता होती है। अगला प्रश्न देखते हैं, उत्तर ध्रुवीय प्रकाश तथा दक्षिणी ध्रुवीय प्रकाश किस परत पर गठित होते हैं? तो दोस्तों उत्तर उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश को एरोरा बोरेलिस तथा दक्षिण ध्रुवीय प्रकाश को अरोरा ऑस्ट्रेलिस कहते हैं। ठीक है, उत्तर उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश जो है उसको अरोरा बोरेलिस तथा दक्षिणी ध्रुवीय प्रकाश को ऑरोरा ऑस्ट्रेलिस कहते हैं, ठीक है। ये घटनाएँ होती हैं जब आप ध्रुवों पर जाएंगे, जाते हैं दक्षिणी ध्रुव या उत्तरी ध्रुव पर, तो आपको अजीब तरह की रोशनी आकाश में दिखाई पड़ती है, ठीक है। उन्हीं घटनाओं का ये नाम है उत्तरी ध्रुवीय प्रकाश तथा दक्षिणी ध्रुवीय प्रकाश। वहाँ पर अजीब सा प्रकाश दिखाई पड़ता है, लगता है कि आकाश में कोई आतिशबाजी सी हो रही है अलग अलग तरह के रंगों की, उसी को ये नाम दिया गया है, ठीक है। तो ये घटनाएं किस परत में होती हैं वायुमंडल की? तो ये होती हैं आयन मंडल में। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, आयन मंडल में <clears throat> ये घटनाएं घटित होती हैं जो हमको आकाश में ध्रुवों पर दिखाई पड़ती हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, सब समताप मंडल का अन्य नाम क्या है? दोस्तों समताप मंडल को किसी और नाम से जानते हैं, वो है ओजोन मंडल। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन। 22 किलोमीटर की ऊंचाई पर धरातल से, कितनी ऊंचाई पर? 22 किलोमीटर की ऊंचाई पर ओजोन परत जो है वो सबसे अधिक सघन होती है, यानी उसकी मोटाई जो है सबसे ज़्यादा होती है 22 किलोमीटर की ऊंचाई पर। हम लोगों ने क्या पढ़ा है कि औसत जो क्षोभ मंडल की औसत ऊंचाई है वो 12 किलोमीटर है, यानी ध्रुवों पर 8 किलोमीटर और विषुवत रेखा पर 18 किलोमीटर तक क्या है क्षोभ मंडल। और उससे ऊपर जब हम लोग बढ़ते हैं तो कौन सी परत आ जाती है? समताप मंडल आ जाता है। तो समताप मंडल में ही ओजोन परत पाई जाती है, ठीक है। ओजोन लेयर जो हम लोगों ने पढ़ा है, इसका ओजोन का फॉर्मूला क्या होता है? ओ थ्री, ठीक है। तो ओजोन लेयर जो है वो समताप मंडल में पाई जाती है, इसी कारण से समताप मंडल को क्या कहा जाता है? ओजोन मंडल भी कहा जाता है। अगला प्रश्न देखते हैं, ओजोन परत की मोटाई नापने में प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों ओजोन परत की मोटाई नापने में किसका प्रयोग किया जाता है? डॉबसन इकाई का। ये प्रश्न एक दो बार पूछा गया है और आगे वाले एग्जाम में आने के लिए भी इसका इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक, डॉबसन इकाई का। अगला प्रश्न देखते हैं, ओजोन परत को नष्ट करने वाली गैस कौन है? तो दोस्तों ओजोन परत जो है हमारे वायुमंडल में वो नष्ट हो रही है, तो उसका कारण क्या है? सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। क्या है? क्लोरोफ्लोरोकार्बन, ठीक है। ये जो है ओजोन परत को नष्ट कर रही है, ये आपको याद रखना है। ये एग्जाम में पूछा गया है कई बार, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ठीक है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर तीन, सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन। अगला प्रश्न देखते हैं, आकाश का रंग नीला क्यों दिखाई देता है? दोस्तों, हम लोगों को जब हम लोग आकाश की तरफ देखते हैं तो उसका कलर जो है आपको नीले रंग का दिखाई पड़ता है, ठीक है, आकाश। उसका कारण है कि जो धूल कण है उसी की वजह से हमको आकाश नीला दिखाई पड़ता है। इसका सही आंसर है ऑप्शन नंबर एक। दोस्तों, इसी प्रश्न के साथ वायुमंडल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न समाप्त होते हैं। आशा है आपको हमारे द्वारा प्रोवाइड की गई इन्फॉर्मेशन इंपॉर्टेंट हो, होगी आपके लिए। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में फ्रेंड्स। Thank you friends.